आखिर भगवान राम के तहें त्यागने के बाद अयोध्या का क्या हुआ? आखिर कैसे भगवान श्री राम की संतानों यान की लव और कुष ने राज्य को संभाला और कैसे सूर्य पंशियों का वंश आगे बढ़ा? जैसा कि हम सब जानते ही हैं कि रावन का अंत करने के पाद श्री राम माता सिता को अपने साथ वापिस आयोध्या ले आए तब माता सिता को ये नहीं पता था कि उनके लिए अभी परिक्षाओं का अंत नहीं हुआ है और एक दूसरी परिक्षा अभी उनके मार्ग में खड़ तो जल्दी से कर लीजे और कमेंट्स बेजे श्री राम जरूर लिखे जब माता सीता का राम चंदर जी ने त्याग कर दिया तो वो बाल मिकी जी के आश्रम में चली गई जहां उन्होंने अपने दो बेटों को चनम दिया जिनका नाम था लव और कुश लेकिन इतना सबोने क के बाद भी ये कहा जाता है कि माता सीता के पति श्री राम का प्रेम उनके लिए कभी कम नहीं हुआ उन्होंने सीता को त्यागने के बाद कभी दूसरी शादी नहीं की यानि कि किसी दूसरी रानी को कभी घर लेकर नहीं आए बेसीता की अनुपस्तिती में उनकी कमी को पित्र माना जाता है आईए अब जानते हैं जब भगवान श्री राम ने राज पाठ छोड़ दिया तो उसके बाद रगुवन्शियों का क्या हुआ आखिर किस ने शासन किया भगवान श्री राम के राज पाठ छोड़ने के बाद कुश अपनी सेना के साथ आयोध्या आये और उन्होंने वहाँ पर शासन संभाला उन्होंने हुमादवतिक से विवा किया और अदिती के पिता बने उसके बाद अदिती के पुत्र हुए निशाद और निशाद के पुत्र हुए नर नर के बाद उनके पुत्र थे नव और इस तरह से वन्शावली आगे बढ़ती ग में कोर्वों की और से युद लड़ा था जी हां आपने बिल्कुल सही सुना हमेशा धरम के पत पर चलने वाले भगवान शिरी राम और उनकी वंशच ब्रिवन्द कोर्वों की तरफ से पांडवों के खिलाफ लड़े थे इसके पीछे की कहानी भी बहुत इंटरस्टिंग है दरसल इसके पीछे की कहानी है कि कहते हैं जब युदिष्टिंग ने अपना राज सुए यक किया था उस समय पूर्व दिशा में आपनी दिगवी जैयातरा के दोरान भीम ने ब्रिंदवल को प्रास कर दिया था जिसकी वज़े से उसके समराज्य पर पूरी तरह से युद अग्यातवास भूगना पड़ा जब वो लोग अग्यातवास में थे तब दुर्योधन के वैश्व यक के दोरान कर ने वरिंदवर पर हमला कर दिया और उसे परास्त कर दिया आपको सुनने में थोड़ा अजीब लगेगा कि दू जानकर हैरानी होगी कि श्री राम के वन् पत्य जमालिया बाकी अगर बात करें वरिंदवल के युद कोशल की उसकी शक्तिगी तो वो पहती शक्ति शाली थे लेकिन अरजुन के पुत्र महा धनुधारी अभिमन्यू के आगे टिक नहीं पाए और महा भारत के युद के तेरवे दिन अभिमन्यू के पानों से आघा से आगे बढ़ता हुआ विनाश करता हुआ चक्रव्यू को भेटता चला गया बाकी आप अगर इनके बारे में और अधिक जन्ना चाहते हैं तो इस पर भी हमने वीडियो बनाई हैं जिसमें आप विस्तार से प्रिंदवत के बारे में जान सकते हैं कि उन्होंने क्यों पां भरत लक्षमण और श्त्रुघंड के वी दो दो पुत्रों का जिक्र मिलता है भरत के दो पुत्र हुए टाश और पुषकर वहीं लक्षमण जी के पुत्र थे चित्रांगन और चंद्रके चुटू नहीं माने उन्होंने दक्शिन पोशल प्रडीश में खुष और उत्तर कोशल प्रडीश में लब का अभिशेक कर दिया आधाफ्न जोकी लव को मिला वो राजे उतर भारत का था और कुष का दक्षिन भारत का राज्य था वही रगुवश चरित्र के अनुसार कुष को अयुध्या जाने के लिए विंध्याचल पार करना पड़ता था इससे ये भी सीध होता है कि उसका राजे दक्षिन कोशल में था कुष की राजदानी कुषवाली आज भी विरासपुर चिले में है और कोशल को राम की माता कोशल्या की जनम भूमी माना जाता है वहीं दूसरी तरफ इतिहासिक तथ्यों के नुसार लव ने लवपुरी नगर की स्थापना की थी लवपुरी को बाद में लोहापुर के नाम से जाना जाने लगा जो वर्तमा सिति में लाहोर है और ये आज पाकिस्तान में है यहाँ तक की इनके किले में लव का एक मंधि भी बना हुआ है दक्षिन पूर्व एश्याई देश लाउस थाई नगरी लोपुरी दोनों ही उनके नाम पर रखे गए थे ऐसा माना जाता है कि इसके बाद लव के वंशज गुजरात चले गए और मेवाड में जाकर बस गए जहां इन्होंने सिसोधिया वंश की स्थाप दूसरी शाका सिसोधिया राजवंश की थी जिसमें पैचार और कहलोत वंश के राज़ा हुए खुष ने कुशावली राज़े की स्थापना की जो की 36 गड़ राज़े में बिलास पुर्जिले में है खुष ने अपना राज़े पूर्व की तरफ फैलाया और ऐसा भी मान जाता है कि थाईलेंड के राज़ा इसी वंश के थे शायद इनी कुछ कारणों से थाईलेंड के राज़ा को आज भी राम की उपादी देने की प्रथा यधावत है साथ ही कुष ने एक कुषा वही यानि की कच्छ राज़ पुतों का वंश चलाया इसके अलावा मोरेय सैन संपर्दाय की स्थापना खुष के वंश से ही हुई जेबी मीतल के किताब हिस्ट्री औफ पथोरटी इनिया के नुसार खुष की मृत्यू एक असुर के वत से हुई थी इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि लव और खुष में से खुष का ही वंश आगे बढ़ा इसी वर नंद ज्यादा इतिहास में मिलता है पुरानों में तीस दूसरे सूर्य वंशी राजाओं का भी जिक्र मिलता है जिनमें से एक का नाम गोतम भुद्ध भी है सूर्य वंश के अंतिम राजा के रूप में राजा सुमित को ही माना जाता है जिन्होंने नंद वंश के संस् आज भी अस्तित्तु में है तब जैपूर के राज परिवार में से दिया कुमारी ने पत्त्रावली के जरिये कुछ सबूत पेश किये जिसमें आयोध्या के सभी राजाओं के नाम कर्म अनुसार लिखे हुए थे और इसमें राम के वंशज के रूप में 289 नंबर पर सिंग का ना मिलता है राजकुमारी दिया एक भारतिय राजनीती के हैं और वर्तमान में लोगसबा सांसद हैं तो इस तरह से आज भी ये वंशावली चलती आ रही है और आगे भी चलती रहेंगी हम भगवान श्री राम के ही अंश हैं क्योंकि हमारा भारत अखंड भारत है अयोध्या पहुंचा अचानक सैक्डो नागों का जुंड ऐसा नजारा देख दुनिया चौंक गई आखिर राम जी का नागों के साथ क्या संभंध है आखिर प्रान प्रतिष्ठा से पहले इतने सारे नाग एक के बाद एक अयोध्या में क्यों निकल रहे हैं वो भी अलग प्रचाती के आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी एक सच्चे सनातनी है तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जै श्रीराम जरूर लिखें दोस्तों राम जी के भव्य स्वागत की तैयारी जोरो शोरो पर है ये तारीक कोई आम तारीक नहीं है बलकि इसके पीछे बहुत ही खास महत्व चिपा है आखिर राम मंदिर की प्रान प्रतिष्ठा के लिए 22 जनवरी का समय ही क्यों चुना गया इसके पीछे का रहस से जानकर आपके भी होश उड़ जाएंगे त्रेता यूग में प्रभू श्री राम का जनम अभीजीत मोहरत में हुआ थ प्रतिष्ठा करने से प्रभू श्री राम सदयव मूर्ति के अंदर विराजमान रहेंगे लेकिन जैसे जैसे प्रान प्रतिष्ठा का समय नजदीग आ रहा है वैसे वैसे अलग-अलग प्रजाती के नाग अचानकी आयोध्या में प्रकट हो रहे हैं जो कि आयोध्या वास से परदा उठाने वाले हैं चोगाने वाली बात यह है कि इनमें दो प्रजाती के नाग अलग-अलग शेत्र में बार-बार निकल रहे हैं जिनका संभंध वासुकी और तक्षक नाग के साथ जोड़ा जा रहा है ऐसा कहा जाता है कि प्रभु श्री राम के भाई लक्षमन साक शात अनंत शेशनाग का रूप है और वासुकी नाग तक्षक नाग और शेशनाग तीनों ही आपस में भाई हैं जिसमें तक्षक और वासुकी नाग पताल में निवास करते हैं और शेशनाग बैकुंध में भगवान विश्नु की सेवा करते हैं तो अंदाजा लगाया जा बहुत बड़ा है क्योंकि अयोध्या के एक शेत्र से जब एक साप को पकड़ कर सुरक्षित इलाके में छोड़ा जाता है तो वहीं साप पुन्हे राम मंदिर परिसर में भी देखा जाता है जिसे कई बार मजदूरों को भी काम करने में भय मैसूस होता है लेकिन जै श्री र जरूर लिखें दोस्तों चौधमी शतापदी में जब भारत में मुगलों का शासन हुआ तो श्री राम जनम भूमी को नश्ट कर वहां बाबरी मस्जिद बना दी गई 1525 में राम जनम भूमी मंदिर को बाबर के सैनापती मीर बांकी ने धवस्त करवाया था तीरत नगरी अयोध्या को सत्यूग वैव स्वत मनु ने बसाया था यही प्रभू श्री राम का जनम हुआ जिसका जिकर वालमिकी की रमायन में भी है सालों तक चले राम राज्य के बाद जब श्री राम ने जल समाधी ले ली तो अयोध्या नगरी सूनी हो गई लेकिन अब अयोध्या में बन रहे भव्यराममंदिर को लेकर दुनिया भर के रामवक्तों में उत्सहा देखा जा रहा है 22 जनवरी को हूने वाले रामलला की प्रान प्रतिष्ठा कार craft करम को लेकर अपने तरीके से खुशी अ हम नहीं है ये हिंदुओं के लिए एक सो भाग्य की बात है कि हमने एक ऐसे देश में जनम लिया जहां स्वयम प्रभु श्रीराम अवत्रित हो रहे हैं आपका इस बारे में क्या विचार है अपने विचार हमारे साथ कमेंट सेक्शन में साँचा जरूर करना साथ ही साथ प्रिया दर्शकों अगर आपको इस वीडियो में बताया गया वाक्या अच्छा लगा है इस वीडियो में बताएगी घटना अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नए वीडियो